अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं Star News Express.
Hyderabad के हमारे साथियों, हिंदुस्तान में कुछ ऐसी बातें भी होती हैं जिसे सुनकर आंखें नम हो जाती हैं। 85 इयर्स ओल्ड नागपुर के रहने वाले नारायण धबालकर, जो हॉस्पिटल में कोरोना से सफर कर रहे थे, उनकी मृत्यु हुई। ये साहब दो दिन पहले अपने आप को जबरदस्ती हॉस्पिटल से रिलीज कराए, क्योंकि इन्होंने देखा कि एक लेडी अपने हस्बैंड के लिए, 40 साल के हस्बैंड के लिए हॉस्पिटल अथॉरिटी से बेड के लिए प्रेयर कर रही थी। इन्होंने कहा कि जिंदगी का लंबा सफर इन्होंने तय कर चुका है और अब ये अपने आप को किस्मत के हवाले करते हैं, क्योंकि एक यंग पर्सन, एक नौजवान को बेड की ज्यादा जरूरत है। यही है हिंदुस्तान, यही है हमारी संस्कृति। मैं उन अमीरों से अपील करता हूं जो मामूली से सिम्टम पर हॉस्पिटल का बेशकीमती बेड लेकर बैठ जाते हैं। ऐसे क्राइसिस के वक्त में रिसोर्सेज की कमी जरूर होगी। ये एक अनप्रेसिडेंटेड इंटरनेशनल क्राइसिस है। आपके पास पैसा है, अच्छी बात है, मगर उस पैसे का यूज केवल बेड को कैप्चर करने के लिए नहीं करें। दूसरों की जरूरत को समझें। हम सब मिलकर हैदराबाद और तेलंगाना को और सेफ बना सकते हैं। ऐसे वक्त पे फेमस राइटर लियो टॉल्स्टॉय की बातें याद आती हैं। अगर आप दर्द महसूस करते हैं तो आप जिंदा हैं, अगर आप दूसरों की दर्द को महसूस करते हैं तो आप इंसान हैं। जय हिंद। Anjani Kumar, Commissioner Of Police, Hyderabad.